Hello guys, welcome you all. My name is Lamiya Naseem और चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो लेक्चर को। Engineering Mathematics हम लोग पढ़ रहे हैं और चैप्टर नंबर थ्री हमारा चल रहा है Differential Equation. अगर मैं प्रीवियस वीडियो की बात करूं तो मैं आपको सिखा रही थी method to find general solution for a differential equation. Okay, तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या क्या चीज़ें सीख रखी हैं। पहले हमने सीखा कि वेरिएबल सेपरेबल मेथड की हेल्प से हम कैसे जनरल सॉल्यूशन को फाइंड आउट कर सकते हैं। उसके बाद हम लोगों ने सीखा था होमोजीनियस मेथड। ओके, आज हम लोग थर्ड मेथड से कंटिन्यू करेंगे। लीनियर Differential Equation मेथड सबसे पहले देखेंगे, non linear differential equation method देखेंगे, उसके बाद थोड़ा सा रुकेंगे, एग्जैक्ट नॉन एग्जैक्ट पे नहीं जाएंगे, कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, पहले ये सारे मेथड्स की प्रैक्टिस करेंगे, then we will go for exact and non exact method. तो आपको पूरा समझ आ गया होगा कि आगे हम लोग कैसे चलने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं लीनियर Differential Equation मेथड। अब मैं आपको समझाती हूँ, ध्यान दीजिएगा जरा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, a differential equation of the form, okay, एक फॉर्म आपको दिखेगी, कौन सी फॉर्म होगी, d y by d x plus p x, okay, ये x का फंक्शन होगा p, यहाँ पर एक y होगा इज इक्वल टू q, ये भी x का फंक्शन होगा। आप ध्यान रखिएगा यहाँ पर p या तो x का फंक्शन होगा या तो कांस्टेंट होगा, यहाँ पर q या तो x का फंक्शन होगा या तो कांस्टेंट होगा, y का फंक्शन नहीं होने वाला। और यहाँ पर एक y रखा होगा और इस तरीके से dy by dx, okay. तो ये मैंने आपको एक जनरल इक्वेशन दिखाई है, जनरल Differential Equation. अगर आपको इस तरीके का फॉर्मेट मिलता है जहां पर p q and p x and q x are either a function of x, जैसे कि मैंने आपको बोला कि px and qx are either a function of x or constant, is called the first order linear differential equation in dependent variable y. इसमें डिपेंडेंट वेरिएबल कौन होगा, इसमें डिपेंडेंट वेरिएबल आपका y होने वाला है। ओके, द जनरल सॉल्यूशन, अगर इस तरह का आपको फॉर्म दिखता है, इस तरह का से आपको first order linear differential equation दिखती है, तो इसका जनरल सॉल्यूशन क्या होगा उसके बारे में बात करते हैं। इसका जनरल सॉल्यूशन होता है आपका y, ओके, डिपेंडेंट वेरिएबल हो गया, into I F. What is I F? I F is the integrating factor. Okay, अभी कैसे निकालते हैं इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। उसके बाद आप लगाओगे इंटीग्रेशन का साइन। ओके, इंटीग्रेशन के साइन के बाद ये जो आपका क्यू होगा या तो किसी एक्स का फंक्शन होने वाला है या तो ये कांस्टेंट होने वाला है, आप यहाँ पर पुट कर दोगे, फिर इसके साथ मल्टीप्लाई कराओगे आप किसका, जो आपने इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाला होगा, और डी एक्स के रिस्पेक्ट में इसको आप क्या कर दोगे, इसको आप कर दोगे integrate plus constant. Okay, so this is your final solution, this is your final solution. अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर की बात करते हैं कि इंटीग्रेटिंग फैक्टर हम लोग कैसे निकालेंगे, तो ध्यान दीजिएगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर आप निकालोगे p की वैल्यू से, p या तो x का फंक्शन होने वाला है जैसे कि मैंने आपको बताया, या तो कोई कांस्टेंट वैल्यू होगी। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर होता है e to the power, यहाँ पर इंटीग्रेशन का sign p x d x, okay, d x के रिस्पेक्ट में हम लोग इसको इंटीग्रेट करेंगे और कांस्टेंट हो जाएगा तो डी एक्स का डायरेक्ट आपको इंटीग्रेशन मिल जाएगा, x, okay. तो यहाँ पर हम लोग इस तरीके से लीनियर Differential Equation मेथड के अप्लाई करके Differential Equation के जनरल सॉल्यूशन को फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर आपको ये कुछ भी नहीं समझ आया कि मैंने यहाँ पर कैसे लिख दिया, तो अभी एक मिनट का मुझे टाइम दीजिए, आपको जैसे ही मैं इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन कराऊँगी आपको सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। ओके, यहाँ पर जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया है d y by d x, यहाँ पर डिपेंडेंट वेरिएबल कौन है, y है। ऐसा भी तो हो सकता है आपको d x upon d y के टर्म में इक्वेशन दी हो जहाँ पर x आपका डिपेंडेंट वेरिएबल हो, तो उस पर्टिकुलर केस में हम लोग क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, अब first order linear differential equation of dependent variable x, okay, अगर डिपेंडेंट वेरिएबल x हो गया ऑफ द फॉर्म, यहाँ पर आप देख सकते हो कौन सी फॉर्म दी है मैंने, d x upon d y plus, अब जो p आपका x का फंक्शन या कांस्टेंट होने वाला था, अब वही p क्या हो जाएगा, y का फंक्शन होगा या कांस्टेंट होगा। जहाँ जहाँ पर x होगा वहाँ वहाँ पर y आ जाएगा, जहाँ जहाँ पर y होगा वहाँ वहाँ पर x आ जाएगा, इज इक्वल टू, अब ये जो q है या तो ये y का फंक्शन होगा या तो ये कांस्टेंट हो जाएगा। तो इस पर्टिकुलर केस में यहाँ पर जो आपको जनरल सॉल्यूशन मिलेगा, ओके, जो आपको इस Differential Equation का जनरल सॉल्यूशन मिलेगा वो होगा x डॉट, डॉट मतलब मल्टीप्लिकेशन का sign, integrating factor, okay, integrating factor is equal to, फिर आपने इंटीग्रेशन का साइन लगाया, यहाँ पर आ जाएगा q, या तो ये y का फंक्शन होगा या तो कांस्टेंट होगा। इसमें आप क्या करोगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर का मल्टीप्लाई कराओगे dy plus constant. So this is your final general equation of the given differential equation. Okay, ये फॉर्म आपको दिख जाएगी, जैसे आप क्वेश्चन देखोगे तो आपको ये फॉर्म दिख जाएगी। अब यहाँ पर इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या हो जाएगा, यहाँ पर इंटीग्रेटिंग फैक्टर आपका हो जाएगा e to the power integration. अब p आपका x का फंक्शन तो होने वाला नहीं, p आपका या तो y का फंक्शन होगा या तो कांस्टेंट होगा, तो यहाँ पर आप रखोगे py और dy के रिस्पेक्ट में आप इसे इंटीग्रेट कर दोगे। तो बहुत सिंपल मेथड है। यहाँ पर अगर आपको लीनियर Differential Equation मेथड लगाना है तो बहुत आसान है, सिर्फ ये आपको ये याद रखना है कि ये आपका क्या है, फाइनल जनरल सॉल्यूशन आपको मिलने वाला है, और इंटीग्रेटिंग फैक्टर कैसे फाइंड आउट करते हैं ये आपको ध्यान रखना है। प्रॉब्लम कहाँ आती है, प्रॉब्लम वहाँ आती है जब हम लोग नॉन लीनियर Differential Equation के साथ डील करते हैं, उससे रिलेटेड भी मैं बात करूँगी, बट उससे पहले चलिए आइए एक क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, नॉन लीनियर पे बाद में चलेंगे। ओके, तो क्वेश्चन नंबर वन देखिएगा, मैंने आपके लिए क्वेश्चन निकाला है, जरा ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन है the solution of the equation, okay, बोल रहा है the general solution of the general solution of the equation, okay, equation आपको क्या दी हुई है, dq upon dt। अब कंफ्यूज मत होइएगा, जहाँ जहाँ y है वहाँ वहाँ q कंसिडर कर लीजिएगा, जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ t कंसिडर कर लीजिएगा। Okay, dq upon dt plus q is equal to one. Okay, यहाँ पर कुछ इनिशियल कंडीशन भी दे रहा है, with q is equal to zero at, at t is equal to zero is, okay, आपको यहाँ पर इसको सॉल्व करना है कि ये गिवन इक्वेशन का जनरल सॉल्यूशन होगा, होगा क्या। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान दोगे तो आप देख सकते हो ये वही लीनियर, अ, Differential Equation का फॉर्म है। कैसे, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, d y upon d x, okay, plus p x into y, okay, is equal to Q x. यही हमने जनरल फॉर्म पढ़ी है, यहाँ पर देख सकते हो आप। यहाँ पर इस जनरल फॉर्म पे जरा ध्यान दीजिए, यही जनरल फॉर्म से हम क्या करेंगे, कंपेयर कराएँगे। तो y ने किसको रिप्लेस करा है, y ने मतलब q ने y को रिप्लेस करा है। इसी तरीके से t ने x को रिप्लेस करा है। ओके, तो यहाँ पर अगर मैं आपसे px की वैल्यू पूछूँ तो px की वैल्यू आप कितनी बताओगे। देखिए ये जो q है ये y का काम कर रहा है और यहाँ पर क्या रखा है, सिर्फ और सिर्फ वन, तो px की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। मैं आपको बहुत बेसिक से समझाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि आप एक क्वेश्चन से ही सारी चीजें क्लियर हो जाएं आपकी। ओके, इसी तरीके से यहाँ पर मैंने आपको बताया था qx या तो कांस्टेंट होगा या तो x का फंक्शन होगा, यानी या तो कांस्टेंट होगा, और इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बात करें या तो t का फंक्शन होगा, तो ये कांस्टेंट है, तो यहाँ से आपको qx की वैल्यू मिल जाएगी वन। अब एक बार आपको ये सारी वैल्यूज मिल गई, सारी टेंशन वाली प्रो-, अ, मतलब <laughs> सारा टेंशन खत्म हो गया। अब सबसे पहले निकालते हैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ये होगा e to the power integration p of t. Okay, यहाँ पर अब x का काम कौन कर रहा है, यहाँ पर x का काम कर रहा है t, तो मैं यहाँ पर भी t रख दूँगी और यहाँ पर भी t रख दूँगी, तो pt ये हो गया, pt qt ये हो गया, तो ये हो गया pt into dt। Okay, इसके रिस्पेक्ट में कर देंगे तो ये हो जाएगा integration one into D T, तो फाइनली आपको मिल जाएगा e to the power t। Okay, simple है, e to the power t मिल गया। अब इसका जनरल सॉल्यूशन था क्या, इसका जनरल, जनरल सॉल्यूशन था y into integrating factor. अब y का काम कौन कर रहा है, देखिए मैं बार बार वही एक्स वाई लिख रही हूँ, उसके बाद रिप्लेस कर रही हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। y का काम कौन कर रहा है, q कर रहा है, इज इक्वल टू फिर क्या था integration, okay, integration q of x, तो यहाँ पर q of x की जगह क्या पुट करेंगे, q of t, q of t कितना है, वन है, into integrating factor e to the power t d t plus constant. अब आप क्या करोगे, यहाँ पर सिंपली इसको सॉल्व कर लोगे। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको मिल जाएगा q into e to the power t is equal to e to the power t का इंटीग्रेशन कितना होगा, e to the power t ही रहने वाला है, प्लस कितना हो जाएगा, ये कांस्टेंट हो जाएगा। तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो q is equal to one plus c e to the power minus t आपको मिल जाएगा। ये आपके पास एक इक्वेशन आ गई। अब यहाँ पर जो आपका ये कांस्टेंट आया इसको आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो, ये जो इनिशियल आपको कंडीशंस दी हुई है ना, q is equal to zero पे आपको t is equal to zero मिलेगा, तो हमें पता है At q is equal to zero t is equal to zero, या कह सकते हैं at t is equal to zero पे आपको q कितना मिलने वाला है, जीरो मिलने वाला है। तो ये जीरो हो जाएगा, ये वन हो गया, plus c e to the power minus zero. अब e to the power zero का मतलब क्या, वन की पावर जीरो का मतलब क्या, वो वन ही हो जाएगा। तो c की वैल्यू आपको कितनी मिल जाएगी, माइनस वन मिल जाएगी। अब आप जब यहाँ पर उठा के पुट करोगे तो आपको फाइनल जनरल सॉल्यूशन मिल जाएगा q is equal to one minus e to the power minus t, and this is your final answer. तो आपने देखा कि किस तरीके से हम लोगों ने क्वेश्चन को सॉल्व करा। तो ये एक इंपॉर्टेंट फॉर्मेट है, ये एक इंपॉर्टेंट फॉर्म है जिसे आपको ध्यान रखना है। और इसको सॉल्व करने के लिए अगर dx upon dy है तो ये लगाइए, dy by dx है तो ये लगाइए। अगर q t s r किसी के भी टर्म में दिया हुआ है तो आप उसको थोड़ा सा रिप्लेस करने की कोशिश करिए x एंड y से, ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। ओके, तो ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट मेथड की तरफ चलते हैं। टोटल तीन मेथड हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए हैं। Okay, variable separable, homogeneous method and linear differential equation method. अब बात करते हैं non linear differential equation method, अ, से किस तरीके से हम लोग फाइंड आउट करेंगे Differential Equation का जनरल सॉल्यूशन। तो जरा ध्यान दीजिएगा, अगर कोई Differential Equation इस फॉर्म में है d y by d x plus p x y plus is equal to q x y to the power n. अभी तक आपने जो फॉर्म देखी, पीछे चलिए ध्यान दीजिए जरा यहाँ पर, अभी तक आपने जो ये फॉर्म देखी यहाँ पर तो y था, ओके, यहाँ पर तो y था, मगर यहाँ पर आपको या तो सिर्फ और सिर्फ x का फंक्शन मिल रहा था या तो कांस्टेंट मिल रहा था। ओके, यहाँ पर y का फंक्शन नहीं होने वाला था। तो अगर यहाँ पर y का फंक्शन आ जाएगा इस तरीके से, y to the power n हो गया, y स्क्वायर हो गया, y to the power minus one हो गया, कुछ भी हो सकता है। ओके, तो यहाँ पर इसको हम लोग क्या बोलते हैं, नॉन लीनियर Differential Equation बोलते हैं। और इसका एक नाम और है Bernoulli differential equation in dependent variable y। Okay, Bernoulli differential equation in dependent variable y। तो यहाँ पर आपको बेसिकली दिया क्या है, d y upon d x plus p x y is equal to q x y to the power n। Okay, कभी भी आपको इस तरीके की नॉन लीनियर Differential Equation मिलती है और आपको इसका जनरल सॉल्यूशन फाइंड आउट करना होगा तो इसका एक प्रोसीजर है कि किस तरीके से इस तरीके के क्वेश्चन सॉल्व करे जाएँगे। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले क्या करेंगे, ये y to the power n को इधर लेके जाएँगे। ओके, इधर लेके जाएँगे तो ये हो जाएगा आपका y to the power minus n। Okay, y to the power minus n हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका d y upon d x। फिर क्या करेंगे, यहाँ पर इसके नीचे जाएगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा y to the power one minus n. Okay, क्योंकि यहाँ पर नीचे लेके जाएँगे ऊपर जाएगा, already y to the power one रखा हुआ है, बेस दोनों के सेम होंगे, वन और माइनस एन ऐड होके क्या बना देंगे, वन माइनस एन बना देंगे। और यहाँ पर क्या बच जाएगा, p of x is equal to q of x बच जाएगा। ओके, तो यहाँ पर अब हम लोग क्या करेंगे, क्या इसी फॉर्म को, इसी फॉर्म को जो नॉन लीनियर Differential Equation की फॉर्म है इसको हम लोग लीनियर Differential Equation के फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। और उसके लिए हमें करना क्या होगा, यहाँ पर हम लोग लेट करेंगे, यहाँ पर हम लोग लेट करेंगे, यहाँ पर ये जो टर्म रखा हुआ है Y to the power one minus n is equal to z. Okay, हर बार यही करना है। यहाँ पर p का जो यहाँ पर p के साथ जो यहाँ पर रखा होगा y की वैल्यू, इसको हम लोग क्या करेंगे, लेट कर लेंगे z के टर्म में। तो यहाँ पर जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा, इंटीग्रेट करिए इसे, तो ये हो जाएगा one minus n y to the power one minus n minus one. Okay, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा d y by d x, और इधर क्या बच जाएगा, इधर बच जाएगा d z upon d x. Okay, तो हम लोग क्या करेंगे, y को रिप्लेस करके इन टर्म्स ऑफ z हम लोग एक इक्वेशन बनाएंगे जो कि हमारी लीनियर Differential Equation होगी। फिर हम लोग सेम मेथड से उसको सॉल्व कर लेंगे। बाद में क्या करना है, z की वैल्यू को उठा के पुट कर देना है। अब अगर मैं यहाँ पर इसका, अ, फाइनल, अ, थोड़ा सा इसको सॉल्व करके लिखूं तो वन से देखिए वन कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि एक पॉजिटिव है एक निगेटिव है, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा y to the power minus n dy by dx. Okay, यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा, y to the power minus n dy by dx is equal to one upon one minus n. Okay, one upon one minus n dz upon dx, dz upon dx। एक बार क्वेश्चन में अप्लाई करके दिखाया तो कुछ नहीं बचेगा। ओके, सब कुछ समझ आ जाएगा, बट थोड़ा सा आप इन जनरल भी समझने की कोशिश करिए, आपको ज्यादा फायदा होगा अगर आप इन जनरल चीजों को समझोगे। तो यहाँ पर हमने देखा कि हमें ये टर्म की जगह इसका एक सब्सटीट्यूट मिल गया ये। ओके, इसका एक सब्सटीट्यूट मिल गया ये। तो यहाँ पर अब मैं क्या करने वाली हूँ, जरा ध्यान दीजिएगा, इसको रिप्लेस करूंगी किसके साथ, इसके साथ। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा one upon one minus n d z upon d x. Okay, d z upon d x. यहाँ पर आपने वन माइनस एन को क्या लेट करा, z लेट करा, तो यहाँ पर आप क्या आ जाएगा, z आ जाएगा। ओके, तो ये हो जाएगा plus p x z is equal to, यहाँ पर क्या बचा, यहाँ पर आपका क्यू एक्स ही बचा है, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा क्यू एक्स। अब जरा आप खुद देखो, ये तो आपका एक कांस्टेंट टर्म होगा, क्योंकि जब आप, अ, यहाँ पर डिफ्रेंसिएशन को परफॉर्म करोगे तो हो सकता है यहाँ फाइव पावर मिल जाए, थ्री मिल जाए, टू मिल जाए, सेवन मिल जाए, कुछ भी मिल सकती है। तो यहाँ पर जब आप इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करोगे तो आपको मिल जाएगा d z upon d x plus p x z one minus n. Okay, ये कांस्टेंट टर्म होगा और ये हो जाएगा q x one minus n. अब आप देख सकते हो ये एक लीनियर Differential Equation के टर्म में कन्वर्ट हो चुकी है, जहां पर ये क्या लिखा है, जरा ध्यान दीजिएगा, ये लिखा है आपका d y by d x. Okay, मैं कंपेयर करा रही हूँ सिर्फ आपको लीनियर Differential Equation के साथ। मैंने बोला था यहाँ d y by d x होगा, फिर आपका p या तो x का फंक्शन होगा या तो कांस्टेंट होगा, तो यहाँ पर आपको ये मिल गया। फिर यहाँ पर क्या होने वाला है, y होने वाला है, और फिर ये क्यू एक्स या तो ये x का फंक्शन होगा या तो कांस्टेंट होगा, y नहीं होना चाहिए यहाँ पर, यानी डिपेंडेंट वेरिएबल यहाँ पर नहीं होना चाहिए। तो आप जरा इस वाली इक्वेशन को देखो, इस वाली इक्वेशन को देखो और जरा आप इस वाली इक्वेशन को देखो, इसको हटा देते हैं। तो जब आप दोनों को कंपेयर कराओगे तो आप खुद ऑब्जर्व करोगे, अब ये जो एक्स और जेड के टर्म में आपको इक्वेशन मिली है, ये आपकी क्या हो चुकी है, लीनियर Differential Equation हो चुकी है। और लीनियर Differential Equation मेथड को अप्लाई करके अब इसका जनरल सॉल्यूशन फाइंड आउट कर लोगे और एट लास्ट जब आप सारी चीजें फाइंड आउट कर लोगे तो आप क्या करोगे, z की जगह क्या पुट कर दोगे, यहाँ पर क्या कंसिडर करा था हमने, वन माइनस एन। तो लास्ट में हम लोग क्या करेंगे, z की जगह वन माइनस एन पुट कर देंगे। ओके, तो आई होप आपको यहाँ पर non linear differential equation method में क्लैरिटी मिली होगी। अगर नहीं मिली है, कुछ कसर बच गई है, कुछ मैं समझाने में असमर्थ रही हूँ, तो कोई बात नहीं, आप एक क्वेश्चन करिए मेरे साथ, उस क्वेश्चन से तो आपको डेफिनेटली क्लैरिटी मिलेगी। ओके, तो क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग है, बोल रहा है the solution of the solution of differential equation two x d y by d x, okay, two x d y by d x is equal to ten x cube y to the power five plus y is. Okay, आपको ये Differential Equation दी हुई है और इसका आपको क्या निकालना है, जनरल सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है। कैसे फाइंड आउट करेंगे, सबसे पहले इसको थोड़ा सा रीअरेंज करके हम लोग देखते हैं कि ये हमें क्या मिल रहा है। तो यहाँ पर देखिएगा जरा, मैं क्या करूंगी, थोड़ा सा इसे रीअरेंज करूंगी तो ये हो जाएगा two x d y upon d x. मैं ये जो y मुझे दिख रहा है इसको इस साइड ले जाऊंगी तो ये हो जाएगा minus y is equal to, ये हो जाएगा ten x cube y to the power five. अब इस टू एक्स को भी यहाँ से हटाइए, क्योंकि हमने एक जनरल फॉर्म देख रखी है तो मेरे माइंड में वही जनरल फॉर्म दिमाग में है मेरे वो चीज, ठीक है। तो हम क्या करना चाह रहे हैं, ये जो हमारे पास गिवन Differential Equation है इसको मैं उसकी फॉर्म में ब्रेक करके देखना चाह रही हूँ कि अब मुझे फाइनल एक्सप्रेशन क्या मिल रहा है। ओके, तो यहाँ पर देखिएगा जरा, ये हो जाएगा आपका d y by d x. Okay, ये कितना हो जाएगा, minus one upon two x into y is equal to, जब ये टू एक्स का आप यहाँ पर डिवाइड दोगे तो ये हो जाएगा five x square y to the power five. Okay, अब आप यहाँ पर इसको आराम से देख सकते हो कि ये क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है d y by d x plus p x y is equal to q x into y to the power n. आप देख सकते हो ये रिजेंबल कर रही है किसको, नॉन लीनियर Differential Equation को। तो अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर इस नॉन लीनियर Differential Equation को सबसे पहले लीनियर में कन्वर्ट करेंगे, देन उसके बाद हम लोग इसका जनरल सॉल्यूशन फाइंड आउट कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे जरा ध्यान दीजिएगा। वहां पर हमने क्या करा था, ये जो हमारे पास y to the power n था, मैंने इसको भी इधर भेज दिया था, इसको भी इधर भेज दिया था, तो यहाँ पर भी सेम प्रोसीजर अप्लाई करिए। ये हो जाएगा y to the power minus five d y upon d x minus one upon two x. जब ये इसके नीचे डिवाइड करेंगे तो ये बच जाएगा y to the power minus four is equal to five x square. फिर मैंने आपसे बोला था जो p के साथ y होगा उसको हम लोग क्या करेंगे, z कंसीडर कर लेंगे। तो देखिएगा जरा, यहाँ पर मैं लेट करने जा रही हूँ, let Z is equal to y to the power minus four. Okay, तो यहाँ से क्या मिल जाएगा हमें, d z by d x is equal to minus four y to the power minus four minus one d y by d x. Okay, अब माइनस फोर माइनस वन मिलके क्या बना देंगे, माइनस फाइव बना देंगे, तो ये हो जाएगा y to the power minus five d y by d x is equal to minus one upon four d z upon d x. अब आप देख सकते हो यहाँ पर ये भी सेम है, यहाँ पर ये भी सेम है। It means d y by d x इसको हम लोग रिप्लेस करके क्या पुट कर सकते हैं, one upon four d z upon d x put कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा minus one upon four d z upon d x. Okay, मैंने क्या करा, इसकी जगह ये पुट कर दिया जो हमें वैल्यू मिली है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद होगा y to the power minus four को क्या लेट करा, z लेट करा, तो ये हो जाएगा माइनस का one upon two x z is equal to, और क्यू एक्स कितना बचा था, ये बचा था आपका फाइव एक्स स्क्वायर। अब यहाँ से जरा आप ऐसा करिए, दोनों तरफ से माइनस भी कॉमन ले लीजिए, वन अपॉन फोर भी कॉमन लेके उधर भेज दीजिए, थोड़ा सा इसको और सिंप्लीफाई कर लीजिए, तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा d z upon d x. Okay, d z upon d x positive, अब वन अपॉन फोर कॉमन लेंगे, ओके, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फोर का मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा प्लस का two upon x, okay, two upon x into z is equal to, अब ये फोर कॉमन लिया है तो उधर चला जाएगा, माइनस में हो जाएगा ट्वेंटी एक्स स्क्वायर। सिर्फ सिंपल करा है, सिंप्लीफाई करा है, नहीं समझ आया अब अपने एंड से करके देखो, यही फाइनल एक्सप्रेशन आपको मिल जाएगा। अब आप इसको कंपेयर करा सकते हो किसके साथ, अब आप इसको कंपेयर करा सकते हो d y by d x plus p y is equal to q x, देख सकते हो आप। तो यहाँ पर हमें नॉन लीनियर की जगह लीनियर इक्वेशन मिल चुकी है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग फाइनल जनरल सॉल्यूशन जो हमने फाइंड आउट करा था उसका फॉर्मूला लगाएंगे। क्या हो जाएगा, integrating factor into z, y की जगह यहाँ पर कौन वर्क कर रहा है, z वर्क कर रहा है, क्योंकि y को ही रिप्लेस करके हमने z के टर्म में लिखा है। फिर क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन, ये हो गया two q x integrating factor d x plus constant. अब क्या करेंगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर को फाइंड आउट करेंगे, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो जाएगा integration, okay, integration p x, तो पी एक्स यहाँ पर क्या है आपका, पी एक्स यहाँ पर है आपका टू अपॉन एक्स, और क्यू एक्स यहाँ पर क्या है, क्यू एक्स है आपका minus twenty x square. Okay, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, पुट कर देंगे two upon x d x, तो टू तो कांस्टेंट है, one upon x d x का इंटीग्रेशन लॉग एक्स हो जाएगा, और यहाँ पर एक प्रॉपर्टी लग जाएगी n log x is equal to, यानी two log x is equal to log x. Okay, तो यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा, log x square, not log x, log x square. Okay, तो n log x is equal to आप क्या लिख सकते हो, log x square लिख सकते हो। तो यहाँ पर आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पर आपको मिल रहा है टू log x, तो इससे हम लोग लिख सकते हैं log x square, तो ये आपको मिल जाएगा e to the power log base e x square. Okay, अब यहाँ बेस और यहाँ बेस अगर सेम है तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर आपको डायरेक्टली मिल जाएगा किसके बराबर, एक्स स्क्वायर के बराबर। अब ये सारी चीजें उठा के हम लोग पुट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा z into x square. Okay, integrating factor is equal to integration, q की वैल्यू कितनी है, q की वैल्यू है minus twenty x square into integration factor कितना आया, एक्स स्क्वायर आया है, d x plus constant. Okay, तो यहाँ पर जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा z x square minus twenty आप बाहर कर लीजिए, ये हो जाएगा x to the power five upon five plus constant. Z आपने क्या कंसीडर करा था, z आपने लेट करा था y to the power कितना लेट करा था, माइनस फोर। तो यहाँ पर उठा के पुट कर देंगे y to the power minus four x six square is equal to five four ज़ा ट्वेंटी होता है, तो ये हो जाएगा minus four x to the power five plus c. Okay, this is your final answer. तो आपने देखा कि किस तरीके से नॉन लीनियर इक्वेशन को पहले हमने लीनियर में चेंज करा, फिर लीनियर Differential Equation मेथड की हेल्प से हमने हमारा फाइनल जनरल सॉल्यूशन को फाइंड आउट कर लिया। ओके, तो ये तो आपका ओवरऑल कॉन्सेप्ट हो गया लीनियर नॉन लीनियर, अ, मेथड का। अब हम लोग आगे चलते हैं और जितना भी अभी तक हम लोगों ने Differential Equation में पढ़ रखा है डिग्री और, अ, ऑर्डर्स को छोड़ के, वो सारे क्वेश्चंस मैं आपको कवर कराती हूँ। देखिएगा GATE प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस कैसे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है the solution for the differential equation d y by d x is equal to x square y. Okay, यहाँ पर इसको करेक्ट करिएगा, ये आपका लिखा हुआ है x square y with condition that y is equal to one and x is equal to zero. मतलब बेसिकली आपको दिया हुआ है at x is equal to zero पे y की वैल्यू आपको वन मिलेगी। ये कुछ ऑप्शंस दे दिए हैं जो आपको चेक करके बताने हैं कि क्या होंगे। अब यहाँ पर ये जो ई एक्स पावर थ्री लिखा है, ये बेसिकली आपका लिखा है e to the power x cube divided by three. Okay, तो कंफ्यूज मत होइएगा, मैं धीमे धीमे आपको क्लियर कराती रहूंगी। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आपका दिया हुआ है d y by d x. Okay, d y by d x is equal to ये कितना दिया हुआ है, एक्स स्क्वायर वाई दिया हुआ है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, with the help of variable separable method इसको सॉल्व करा जा सकता है। क्वेश्चन देखते ही मुझे समझ आ गया, क्यों? क्योंकि आप इजीली सेपरेट कर सकते हो ना। आप देखोगे तो जी एक्स और एच वाई के टर्म में ये आपके, अ, इक्वेशन दी हुई है, जो फंक्शन एक्स स्क्वायर वाई रखा हुआ है ये जी एक्स और एच वाई के टर्म में रखा हुआ है। आप इसे इजीली सेपरेट कर सकते हो, तो वाई इधर चला जाएगा और d x into x square इधर रहेगा। अब आप क्या करोगे, इसे इंटीग्रेट कर लोगे तो ये हो जाएगा d y upon y is equal to x square d x. इसको भी इंटीग्रेट करेंगे फिर आपका एक कांस्टेंट आ जाएगा सी। ओके, जब आप इसे सॉल्व करोगे तो वन अपॉन वाई का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, लॉग वाई हो जाएगा, is equal to x square का इंटीग्रेशन कितना होता है, ये होता है x cube divided by three. Okay, और प्लस कांस्टेंट ऐसी रहेगा। अब इस सी की वैल्यू निकालने के लिए हमें कंडीशन दी हुई है x is equal to zero पे वाई इज इक्वल टू कितना होगा, वाई इज इक्वल टू आपका वन होगा। तो चलिए x is equal to zero put करते हैं। यहाँ जीरो पुट करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा और लॉग वन की वैल्यू कितनी होती है, वो भी आपकी जीरो होती है। तो सी की वैल्यू आपको डायरेक्टली कितनी मिल जाएगी, जीरो मिल जाएगी। कैसे जीरो मिलेगी, लॉग वन मिलेगा।
लॉग वन ज़ीरो, ये ज़ीरो प्लस सी, तो यहाँ पर जब आप इसे सॉल्व करोगे तो सी की वैल्यू आपको ज़ीरो मिल जाएगी। तो बेसिकली आपको मिल गया है log y is equal to x cube upon three. Okay, जब आप यहाँ पर एंटी लॉग लोगे तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, y, y की वैल्यू आ जाएगी e to the power x cube divided by three. Okay, तो यहाँ पर ये जो आपका, ये जो आपका है ये, ये नहीं होगा ऑप्शन, ऑप्शन होगा x cube divided by three. Okay, यहाँ पर एक्चुअली मैं ये जो सॉफ्टवेयर मैं यूज़ कर रही हूँ इसका जो इंटरफेस है इसमें क्यूब और स्क्वायर वगैरह लग नहीं पाता है, तो थोड़ा कई बार मिस्टेक्स हो जाती होंगे। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन देख सकते हो, ऑप्शन डी आपका करेक्ट होगा, बाकी सारे ऑप्शंस आपके क्या हो जाएंगे, रॉन्ग हो जाएंगे। और बेसिकली आपको मेरे से मेथड सीखना है कि किस तरीके से सॉल्व करना है सवाल, ना कि सवाल रटना है। ओके, आपको मैं मेथड सिखा रही हूँ कि किस तरीके से Engineering Mathematics के क्वेश्चंस आप सॉल्व करोगे, मेथड क्या कहता है उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन में उसको किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या अप्रोच होनी चाहिए क्वेश्चंस को सॉल्व करने की, ये ट्रिक्स आपको मेरे से सीखनी है, तभी मैं नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करा रही हूँ। ओके, चलिए आगे चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बोल रहा है the solution of d y by d x is equal to y square with the initial value, यहाँ पे क्या दे रहा है, यहाँ पर दे रहा है at x is equal to zero पे वाई कितना मिलेगा, वन मिलेगा, bounded in the interval. Okay, आपको बताना है कि इसमें से कौन सा इंटरवल एकदम करेक्ट होने वाला है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम सॉल्व करेंगे, क्योंकि जब तक हम सॉल्व नहीं करेंगे तब तक हमें नहीं पता चलेगा कि कौन सा इंटरवल हमारा करेक्ट होने वाला है। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, इसको भी सेपरेट कर सकते हैं, d y upon y square अलग कर लेंगे और डी एक्स अलग कर लेंगे। फिर क्या करेंगे, इसको इंटीग्रेट करेंगे, इसको इंटीग्रेट करेंगे और जब इंटीग्रेशन परफॉर्म करेंगे तो एक सी कॉन्स्टेंट आ जाएगा। आगे चलते हैं, one upon y square d y का इंटीग्रेशन कितना होता है, माइनस का वन अपॉन वाई होता है। एक्स का इंटीग्रेशन कितना, डी एक्स का इंटीग्रेशन कितना होता है, एक्स होता है और प्लस ये कांस्टेंट आ गया। ये कांस्टेंट की वैल्यू निकालने के लिए ही आपको इनिशियल कंडीशन यहाँ पर दी जाती है। तो जब आप जैसे यहाँ पर x is equal to zero put करोगे, x is equal to zero put करोगे, y is equal to one put करोगे, तो सी की वैल्यू यहाँ से आपको कितनी मिल जाएगी, सी की वैल्यू यहाँ से आपको मिल जाएगी माइनस वन। उठा के पुट कर दीजिए तो आपको मिल जाएगा माइनस का one upon y is equal to x minus one. Okay, तो यहां पर अगर मैं y की वैल्यू आपसे पूछूं तो y की वैल्यू हो जाएगी माइनस का माइनस का one upon x minus one. अब यहाँ पर ये जो आपको जनरल सॉल्यूशन मिला है, अगर आप इसको डिफाइंड रखना चाहते हो, मतलब इसको आप अनडिफाइंड नहीं करना चाहते हो, तो x की वैल्यू वन नहीं होनी चाहिए, क्योंकि x की वैल्यू अगर वन हो गई इस पर्टिकुलर कंडीशन में, x की वैल्यू वन हो गई तो one upon one minus one क्या हो जाएगा, one upon zero, which is undefined. Okay, तो यहाँ पर हमारी रेंज क्या होनी चाहिए, x को कहां से कहां तक हमें लिमिट लगानी है, x या तो भैया वन से बड़ा हो जाए या वन से छोटा हो जाए, हमें परवाह नहीं है, बस x को वन नहीं होना है। x अगर जैसे ही आपका वन हो जाएगा तो आपका जनरल सॉल्यूशन अनडिफाइंड हो जाएगा। बात समझ आ रही है कि कैसे हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व करा। तो यहाँ पर जरा ऑप्शन देखिएगा, आपसे बोल रहा है x माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी गलत है, माइनस इन्फिनिटी से वन ये भी गलत है, अब यहाँ पर देखिए लेस और इक्वल टू का साइन है, यानी वन भी ले सकते हैं और वन पे अनडिफाइंड हो रहा है। एक्स ग्रेटर देन वन हो या लेस देन वन हो, yes this is your correct answer. X minus two से टू के बीच में आपका वन और माइनस वन एग्जिस्ट करेगा तो वन आएगा, तो फिर सारा आपका मामला गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि आपको करेक्ट इंटरवल बताना है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी भी आपका क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको इंटरवल मिल गया, एक्स वन ना हो या तो वन से ज्यादा हो जाए या तो वन से कम हो जाए। ओके, आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ये सारे आपके GATE प्रीवियस ईयर के ही क्वेश्चन हैं। यहाँ पर बोल रहा है d y by d x is equal to minus x upon y at x is equal to one and y is equal to under root three. मतलब कह रहा है at x is equal to one पर वाई कितना मिलता है, अंडर रूट थ्री मिलता है। ओके, आपको दे क्या रहा है, आपको दे रहा है d y by d x is equal to minus x upon y. अब आपको इसे सॉल्व करना है, वेरिएबल सेपरेबल मेथड लगा के आप सॉल्व कर सकते हो। ये हो जाएगा y d y is equal to minus x d x, दोनों को एक साथ ले आइए, ये हो जाएगा y d y plus x d x is equal to zero. Okay, अब आप क्या करोगे, इसको इंटीग्रेट कर दिए, इसको भी इंटीग्रेट कर दिए। जब आप इसे इंटीग्रेट करोगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक कांस्टेंट आ जाएगा। तो यहाँ पर जब आप इसे सॉल्व करोगे ये हो जाएगा y square divided by two plus x square divided by two is equal to constant. अब जरा आप इनिशियल जो आपको कंडीशन दी है वो आप पुट करिए ताकि आप सी की वैल्यू को फाइंड आउट कर पाओ। तो हमने देखा x is equal to one पर y is equal to under root three हो जाता है और हमारे पास जो इक्वेशन आई है वो आई है y square plus x square plus x square is equal to two c. Okay, मैंने क्या करा, यहाँ पर भी टू था, यहाँ पर भी टू था, उधर कांस्टेंट के साथ भेज दिया। अब x is equal to one put करिए, वन पुट करेंगे तो वन मिलेगा, अंडर रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो थ्री मिलेगा, ये हो जाएगा टू सी। तो यहाँ से जब आप सी की वैल्यू निकालेंगे तो कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी। उठा के पुट कर दीजिए, ये हो गया आपका x square plus y square. C की वैल्यू जब आप टू पुट करोगे तो टू इंटू टू कितना हो जाएगा, फोर आ जाएगा। And this is your final answer. ये आपने पूरा क्वेश्चन इसको सक्सेसफुली सॉल्व कर लिया, ये आपका आंसर हो गया। अब एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं कि भाई ऑप्शन में ये दिया है कि नहीं दिया है। तो आप देख सकते हो ऑप्शन ए रॉन्ग है, option B x, x plus y square ये भी रॉन्ग है, एक्स माइनस वाई स्क्वायर ये भी रॉन्ग है, x square plus y square is equal to four, यानी option D is your correct answer, D option आपका करेक्ट है। ओके, तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर थ्री भी कंप्लीट हो गया। मैंने प्रीवियस टॉपिक से नहीं, ओवरऑल जितना भी पढ़ा है सबसे मैंने क्वेश्चन थोड़े थोड़े ले लिए हैं ताकि आपको ओवरऑल अभी तक जितना भी Differential Equation में पढ़ चुके हैं वो सब क्लियर हो जाए। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर को देखिएगा, बोल रहा है which of the following solution is, which of the following is the solution to the differential equation. क्या Differential Equation है, d x upon d t plus three x is equal to zero. Okay, ये आपको Differential Equation दी हुई है यहाँ पर थ्री एक्स और यहाँ पर आपका हाँ ठीक है, x आपका t का फंक्शन है ये बोल रहा है। तो ये आपको इक्वेशन दी हुई है, आपको इसको सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व कर सकते हैं, बहुत आसान मुझे यहाँ पर दिख रहा है इसको सॉल्व करना। आप डायरेक्टली क्या करिए, d x upon d t को ऐसे ही रखिए और थ्री एक्स को इधर भेज दीजिए, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री एक्स। और इसे आप लीनियर Differential Equation मेथड की हेल्प से भी, अ, सॉल्व कर सकते हो, जहां पर q आपका क्या हो जाएगा, q आपका जीरो हो जाएगा, उससे भी आपका सॉल्व हो जाएगा बड़ी आसानी से। तो यहाँ पर हो जाएगा d x upon x, अब ये कितना हो गया minus three into d t. अब आप क्या करोगे, इसको इंटीग्रेट करोगे, इसको इंटीग्रेट करोगे प्लस एक सी कांस्टेंट आ जाएगा। वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन आपका क्या हो जाएगा, लॉग एक्स हो जाएगा। Okay, one upon x d x का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग एक्स होता है। इसके बाद माइनस थ्री तो कांस्टेंट है, डी टी का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, डी टी का इंटीग्रेशन हो जाएगा आपका टी, तो ये minus three t plus constant हो जाएगा। ओके, अब आप यहाँ पर क्या करोगे, एंटी लॉग ले लोगे। जैसे ही आप एंटी लॉग लोगे तो एक्स की वैल्यू आपको क्या मिल जाएगी, एक्स की वैल्यू आपको मिल जाएगी e to the power minus three plus c. Okay, जब बेस सेम होते हैं तो आप पावर्स को अलग-अलग भी कर सकते हो और पावर्स को ऐड भी कर सकते हो। तो यहाँ पर हम लोग अलग-अलग करेंगे तो ये हो जाएगा e to the power minus three t into e to the power c. Okay, अब e to the power c को हम लोग क्या कंसिडर कर सकते हैं, ये ऑप्शन बताएगा हमें। देखिए e to the power minus three to हमारा, थ्री टी हमारा आ रहा है, मगर इसके साथ ये जो टू है ये कांस्टेंट वैल्यू रखी हुई है, तो ऑप्शन ए तो हो नहीं सकता, ऑप्शन सी भी नहीं हो सकता, ऑप्शन डी भी नहीं हो सकता। इसका मतलब ऑप्शन बी आपका करेक्ट है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, लेट कर लेंगे कि भाई e to the power c भी एक कांस्टेंट टर्म है, सपोज कर लेंगे कि इसकी वैल्यू हमें टू मिल रही है, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा x is equal to two e to the power minus three t, this is your final answer. Okay, तो यहाँ पर आपको ये फाइनल आंसर मिल जाएगा। आसान होते हैं क्वेश्चन, Differential Equation एक ईजी चैप्टर है, बस आपको छोटी छोटी चीजें इसमें क्लियर होनी चाहिए। वीडियोस जैसे जैसे आप देखते जाओगे, नोट्स बनाते जाओगे, आप नोट्स को फॉलो करते जाओगे तो आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। आगे चलते हैं, ये क्वेश्चन अभी हम लोग नहीं करेंगे, बाद में आगे जब मैं इससे रिलेटेड टॉपिक आपको कवर करा दूंगी उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, बोल रहा है the solution of the, uh, differential equation क्या दे रहा है, x d y by d x plus y is equal to x to the power four with the condition, condition क्या दे रहा है, at x is equal to one पर y कितना मिल जाएगा, six upon five. Okay, y कितना मिलेगा आपको, सिक्स अपॉन फाइव मिलेगा। इसको हमें सॉल्व करना है, हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं इसको, देखिए अगर मैं इस x को यहाँ से हटा दूं तो फाइनली मुझे मिल जाएगा d y upon d x plus, ये x आप कॉमन लेके उधर भेजोगे तो ये हो जाएगा वन अपॉन एक्स। ओके, ये हो जाएगा one upon x y is equal to, यहाँ से ये जब अपॉन में जाएगा x तो एक x से x कैंसिल हो जाएगा, आपको मिल जाएगा x to the power three. अब आप देख सकते हो ये लीनियर Differential Equation मेथड की हेल्प से आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पर पी एक्स का काम कौन कर रहा है, पी एक्स का काम कर रहा है one upon x, q x का काम कौन कर रहा है, क्यू एक्स का काम कर रहा है एक्स क्यूब। ओके, हमारा इस पर्टिकुलर इक्वेशन का जो जनरल सॉल्यूशन है वो जनरल सॉल्यूशन क्या है, y into integrating factor is equal to, यहाँ पर क्या आ जाएगा q फंक्शन ऑफ x और may be constant q x integrating factor into d x. Okay, integrating factor यहाँ पर integrating factor into d x plus constant. तो चलिए आइए सबसे पहले इंटीग्रेटिंग फैक्टर को फाइंड आउट करते हैं। ये होता है e to the power integration p into d x. अब आपको p कितना दे रहा है, p आपको दे रहा है वन अपॉन एक्स। चलिए यहाँ पर पुट कर दीजिए integration one upon x d x. अब वन अपॉन एक्स का क्या हो जाएगा, लॉग एक्स हो जाएगा, तो e to the power log x base e. अब यहाँ पर ये बेस और ये बेस सेम है तो आपको डायरेक्टली क्या मिल जाएगा, सिर्फ और सिर्फ एक्स मिल जाएगा। ये सब छोटी छोटी प्रॉपर्टीज है जो हम लोग ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते थे। अगर आपको ये प्रॉपर्टीज नहीं याद है, लॉग की प्रॉपर्टी गूगल पर सर्च करके देख लीजिए, सारी लॉग की प्रॉपर्टी याद रख लीजिए। ट्रिग्नोमेट्रिक प्रॉपर्टीज आप थोड़ा सा ध्यान रखिए, सारी चीजें आपको समझ आ जाएंगी। तो ये हो जाएगा y into integrating factor x हो जाएगा। इंटीग्रेशन क्यू एक्स की वैल्यू कितनी है, ये है एक्स क्यूब, इंटीग्रेटिंग फैक्टर है x into d x plus constant. अब आप यहाँ पर जब आप इसको सॉल्व करोगे, इसको आप इंटीग्रेट करोगे तो ये कितना मिल जाएगा आपको, ये मिल जाएगा आपको y x is equal to x to the power five upon five plus constant. अब ये x आप इधर भेज दीजिए, जब आप इसको इधर भेजोगे तो फाइनल आपको जो जनरल सॉल्यूशन मिलेगा वो मिल जाएगा x to the power four upon five plus c upon x. Okay, तो आपको ये एक जनरल सॉल्यूशन मिल गया। कुछ इनिशियल कंडीशन दी है, हाँ दी हुई है, x is equal to one पर y is equal to six upon five मिलेगा। तो इसकी हेल्प से हम लोग कांस्टेंट निकाल सकते हैं कि x is equal to one पर y कितना मिल रहा है, सिक्स अपॉन फाइव मिल रहा है। ये हो जाएगा okay c upon x is equal to one. Okay, तो यहाँ पर जब आप c की वैल्यू निकालोगे that will be equal to one, क्योंकि six upon five, one upon five उससे माइनस हो जाएगा, फाइव अपॉन फाइव बचेगा, that will be equal to one. तो यहाँ पर आपको y मिल जाएगा x to the power four upon five plus one upon x. Okay, this is your final answer. और अगर इनिशियल कंडीशन हमें नहीं देता तो हमारा यही फाइनल आंसर हो जाता। एक बार ऑप्शन चेक कर लेते हैं कि कोई ऑप्शन मैच कर रहा है। सबसे पहले देख लेते हैं पावर फोर। ओके, तो यहाँ पावर फाइव दी हुई है, नहीं होगा। आई थिंक ऑप्शन सी आपका मैच कर रहा है, x to the power four upon five plus one. यहाँ पर ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन भी आपका सक्सेसफुली सॉल्व हो गया। आगे चलते हैं। ओके, दो क्वेश्चन और बचे हुए हैं, दो क्वेश्चन और कर लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, बोल रहा है the general solution of the differential equation d y upon d x is equal to cos cos x plus y. अब यहाँ पर वेरिएबल सेपरेबल मेथड आप आसानी से लगा सकते हो। और यहाँ पर मैंने आपको बताया था अगर लीनियर एक्सप्रेशन है तो आप क्या करो, x प्लस वाई को z कंसिडर कर लो। ओके, तो ये इसका डिफरेंशिएशन होगा तो वन हो जाएगा, ये हो जाएगा d y upon d x और यहाँ पर आपको मिल जाएगा d z upon d x. Okay, तो यहाँ पर d y upon d x की जगह हम लोग क्या पुट कर सकते हैं, d y upon d x की जगह हम लोग पुट कर सकते हैं d z upon d x minus one. अब उठा के पुट कर दीजिए तो ये हो जाएगा d z upon d x minus one is equal to, ये कितना हो जाएगा, कॉस जेड हो जाएगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करिए D z upon d x is equal to ये हो जाएगा वन प्लस कॉस जेड। अब कॉस जेड का मतलब क्या है, आप कोई कॉस का ऐसा फॉर्मूला लगाइए जिससे वन कैंसिल हो जाए। तो कॉस टू थीटा के दो फॉर्मूले पड़े हैं, एक one minus two sine square theta और दूसरा होता है two cos square theta minus one. तो यहाँ पर थीटा की जगह क्या है, जेड है, ओके, तो यहाँ पर हो जाएगा two cos square z upon two minus one. तो यहाँ से वन से वन कैंसिल आउट हो जाएगा और आपको फाइनली मिल जाएगा d z upon d x is equal to d z upon d x is equal to two cos square z by two. अगर टू जेड होता तो जेड मिलता, अब वहां पर जेड है तो यहाँ पर क्या मिलेगा, जेड, जेड बाई टू मिलेगा। और अगर ये चीज नहीं समझ आई हो तो मैं यहाँ पर लिख दूं कॉस स्क्वायर टू एक्स के दो फॉर्मूले होते हैं, एक होता है two cos square x minus one. अब देखिए एक्स हो थीटा हो जेड हो कोई फर्क नहीं पड़ता। दूसरा आपका होता है one minus two sine square x, okay. तो यहाँ पर जेड का जो फंक्शन है उसको आप नीचे ले आइए तो ये हो जाएगा cos square z by two, ये आपका हो जाएगा two into d x, okay. आपने जेड वाला पोर्शन एक साइड कर लिया और एक्स वाला पोर्शन एक साइड कर लिया। अब आप इसको लिख सकते हो sec square z by two d z is equal to, यहाँ पर कितना हो जाएगा टू डी एक्स हो जाएगा। अब आप इसे इंटीग्रेट कर लो, यहाँ पर इंटीग्रेशन होगा, यहाँ पर इंटीग्रेशन होगा, तो एक सी कांस्टेंट आ जाएगा। सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन टेन एक्स होता है तो sec square z by two का टेन जेड बाई टू हो जाएगा। अब यहाँ पर x की जगह z by two है तो z by two का डिफ्रेंसिएशन कितना हो जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा, ओके। तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस सी। अब जब आप इसको थोड़ा सा सॉल्व करोगे तो आपको कितना मिल जाएगा, अगर मैं इस टू को पहले से ही यहाँ पर भेज दूं वन अपॉन टू, ओके, इधर नहीं रखूं, देखिएगा जरा, अगर मैं इस टू को पहले ही यहाँ पर भेज दूं तो यहाँ पर टू होगा नहीं, ये हो जाएगा एक्स प्लस सी। अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करते हैं तो ये बन जाएगा वन अपॉन टू तो पहले से ही रहेगा और उसके नीचे वन अपॉन टू आ गया है तो ये हो जाएगा two upon two tan, okay, two upon two tan z by two is equal to x plus c. तो टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, जेड आपने जो कंसीडर करा था उसको वापस से रख दीजिए, तो ये हो जाएगा tan x plus y divided by two, क्योंकि जेड आपने क्या कंसीडर करा था, x by z consider, x plus y consider करा था, तो ये हो जाएगा आपका फाइनल आंसर। अब आप ऑप्शन चेक करोगे तो ऑप्शन आपका कौन सा करेक्ट है, option D is your correct answer, बाकी सारे ऑप्शन आपके गलत होंगे, ओके। क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा, क्वेश्चन नंबर एट काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बोल रहा है consider the following differential equation. Differential equation क्या दी हुई है, x y d x plus x d y, और यहाँ पर क्या दिया हुआ है cos y upon x is equal to y, यहाँ पर दिया हुआ है x d y minus y d x Sine y upon x. Okay, यहाँ पर आपको इसको सॉल्व करना और चेक करना है कि कौन सा सॉल्यूशन आपका करेक्ट है। कैसे करेंगे, सबसे पहले इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं। Y बाई एक्स यहाँ है, y बाई एक्स यहाँ है, तो कॉस को नीचे भेज देते हैं तो साइन अपॉन कॉस टेन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो फाइनली आपको कितना मिल जाएगा, देखिए ये टर्म मैं कहीं भी लेके जाने वाली नहीं हूँ, इसको मैं ऐसे ही रखूंगी। ये हो जाएगा x d x plus x d y. Okay, अब क्या करेंगे, डिवाइड का साइन लगाइए इस तरीके से। अब यहाँ पर ये वाला जो टर्म है इसको भी नीचे ले आते हैं, तो ये हो जाएगा x d y minus y d x. Okay, इसके बाद यहाँ पर आपको बच जाएगा y और ये वाला x मैं यहाँ पर ले आती हूँ तो ये हो जाएगा y अपॉन एक्स और यहाँ पर आपको मिल जाएगा tan y upon x. Okay, अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये फंक्शन जो है ये एक होमोजीनियस फंक्शन है जिसकी डिग्री कितनी है, जिसकी डिग्री आपकी जीरो है। तो यहाँ पर मैं क्या करती हूँ, लेट कर लेती हूँ, यहाँ पर मैं लेट कर लेती हूँ y is equal to v into x. Okay, y को मैं v से we x से रिप्लेस कर दूंगी, तो dy को किससे रिप्लेस करेंगे, dy को रिप्लेस करेंगे v dx से प्लस x dv से। ओके, जहां जहां पर dy होगा वहां वहां पर v dx plus x dv put कर देंगे और जहां जहां पर y होगा वहां पर vx पुट कर देंगे। तो यहाँ y है vx पुट करते हैं, यहाँ dy है तो यहाँ पर हम लोग क्या पुट कर देंगे, v dx plus x dv put कर देंगे। तो जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा आपका vx dx plus, okay, vx dx plus, यहाँ पर x आपका एज इट इज रहेगा, ये हो जाएगा v dx plus x dv put कर दिया। अब क्या करिए, डिवाइड का साइन लगाइए। अब देखते हैं x ऐसे ही रहेगा, x ऐसे ही रहेगा, dy की जगह क्या पुट करेंगे, dy की जगह पुट करेंगे v dx plus x dv। Okay, फिर उसके बाद माइनस साइन लगाइए, ये हो जाएगा आपका vx dx is equal to, यहाँ पर जब आप vx पुट करोगे तो ये खाली बच जाएगा v, और यहाँ पर जब आप vx पुट करोगे तो ये आपका बच जाएगा tan v। अब थोड़ा सा इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर मिलेगा आपको x का जब आप अंदर मल्टीप्लाई कराओगे तो x v dx और यहाँ पर भी x v dx रखा है, दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे। ये है v x dx, v x dx, तो ये हो जाएगा two v x d x plus x का अंदर मल्टीप्लाई होगा x square d v divided by, यहाँ पर हो जाएगा आपका x square d v is equal to v tan v. Okay, अब एक x कॉमन लीजिए, यहाँ से एक x कॉमन लीजिए, यहाँ से एक कॉमन लीजिए, तो x से x कट जाएगा, तो ये बच जाएगा आपका two v d x plus x d v, और यहाँ पर भी डिवाइड में बचेगा आपके पास x d v, that will be equal to v tan v. Okay, वो किसके बराबर हो जाएगा, v tan v के बराबर हो जाएगा। अब जब आप यहाँ पर इसको सॉल्व करोगे तो अलग-अलग कर सकते हैं, जैसे आप इसको इसके साथ लेंगे तो टू वी डी एक्स ये हो जाएगा two v d x upon कितना बचा x d v plus one is equal to ये हो जाएगा v tan v। अब ये वन इधर भेज दीजिए तो ये हो जाएगा two v d x upon x d v, और यहाँ पर ये हो जाएगा v Tan v minus one okay अब यहाँ पर ये one upon x d x आप एज इट इज रखिए, जो टू कांस्टेंट रखा है वो भी एज इट इज रखिए। यहाँ पर v भेज दीजिए, ये रखा हुआ है आपका v tan v minus one और ये dv आप इधर भेज दीजिए। तो अब आप देख सकते हो with the help of variable separable method हमने x वाले पार्ट को अलग कर लिया और v वाले पार्ट को अलग कर लिया। Y is equal to v x consider कर रहा था तो लास्ट में जब सॉल्व कर लेंगे तो जहां जहां v होगा वहां वहां पर y बाई एक्स पुट कर देंगे। जब आप इसको इंटीग्रेट करोगे, इसको भी इंटीग्रेट कर सकते हैं, इसको भी इंटीग्रेट कर सकते हैं, तो एक कांस्टेंट आ जाएगा। तो इंटीग्रेट करने के बाद आपको क्या मिलेगा मैं बताती हूँ। ये मिल जाएगा आपको टू लॉग एक्स। ओके, ये आपको कितना मिल जाएगा, टू लॉग एक्स। अब ये v पहले अंदर जाएगा तो सिर्फ और सिर्फ tan v बचेगा। अब tan v का आपको क्या करना पड़ेगा, tan v का आपको इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर रख देते हैं इंटीग्रेशन tan v dv। अब ये v का वन अपॉन v का अंदर मल्टीप्लीकेशन होगा तो ये माइनस का integration one upon v dv हो जाएगा और प्लस कांस्टेंट आ जाएगा। tan v का डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन क्या होता है, नॉट डिफरेंशिएशन इट्स इंटीग्रेशन। तो ये हो जाएगा log x square is equal to tan v का इंटीग्रेशन हो जाएगा आपका log sec v। Okay, one upon v का कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा log v प्लस, अब इस कांस्टेंट को भी हम लोग log c के टर्म में लिख सकते हैं क्योंकि सारी चीजें log में है। तो ये हो जाएगा log x स्क्वायर, ये हो जाएगा log sec v upon v। Log alpha minus beta क्या होता है, log अल्फा अपॉन बीटा, तो ये हो जाएगा log c। ओके, अब एंटी लॉग अगर आप ले लोगे तो ये हो जाएगा log x स्क्वायर, बाद में एंटी लॉग लेते हैं, log alpha plus log beta कितना होता है, log अल्फा इंटू बीटा, तो ये हो जाएगा log, यहाँ पर मिल जाएगा आपको sec v upon v into constant. अब एंटी लॉग जब आप लोगे तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू आपको कितनी मिल जाएगी, ये आपको मिल जाएगी sec v upon v, sec v upon v into constant. Okay, अब sec v क्या किसके बराबर होता है, sec v cos v के बराबर होता है, तो sec v cos v के बराबर हो जाएगा और यहाँ पर आपको मिल जाएगा c upon v x square. अब v की जगह क्या पुट करना है, y by x पुट करना है, तो ये हो जाएगा cos y by x is equal to c upon v की जगह y by x into x square. एक x से एक x कैंसिल आउट हो जाएगा तो यहाँ से आपको मिल जाएगा cos y upon x is equal to c upon x y. Okay, अब ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर सारी चीजें लगानी होंगी, जैसे कि लिखा हुआ है x y cos y by x is equal to c, तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, यहाँ पर हमें एक्स वाई को इधर लेके जाना होगा, तो ये हो जाएगा x y cos y upon, okay, y upon x is equal to constant. तो आप देख सकते हो एक्स वाई को आप इधर मल्टीप्लाई करा दो, तो अकॉर्डिंग टू योर ऑप्शन आप इस चीज को अरेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। इसको एक दो बार और क्वेश्चन करिएगा, ये क्वेश्चन काफी अच्छा है, ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया है। और अगर मैं बात करूं तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। ओके, तो आज के इस वीडियो लेक्चर में इतना ही रखते हैं, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन मेथड और non linear differential equation method with All the important GATE previous year questions हम लोग कवर कर चुके हैं। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, exact and non exact method को डिस्कस करेंगे। और इसी के साथ साथ अगर इस पूरी वीडियो में कहीं पर कुछ नहीं समझ आया हो, कहीं पर कुछ डाउट रह गया हो, तो आप मेरे से क्लियर कर सकते हो। Thank you so much.